हेलो एवरीवन, मैं शुभम आप सभी लोगों का अपने चैनल HiFiEducator में स्वागत करता हूं। सो गाइस, आज हम जो वीडियो लेकर आए हैं बायोलॉजी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप पेपर्स देने वाले हैं एग्रीकल्चर के एंट्रेंस एग्ज़ाम के, तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। सो गाइस, पहला जो क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर में अक्सर कि संसार का सबसे बड़ा पुष्प कौन सा है? तो आपको बता दूं, संसार का जो सबसे बड़ा पुष्प है वो है रेफ्लेसिया है। क्या है? रेफ्लेसिया है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि सामान्यतः अंकुरण के लिए किसकी आवश्यकता नहीं होती है? तो प्रकाश की आवश्यकता नहीं होती है अंकुरण के लिए। चलेगा इस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस पौधे में बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है? तो साइकस ऐसा होता है जिसमें बीज होता है लेकिन फल नहीं होता है। चलिएगा इस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस पौधे का फल भूमि के नीचे पाया जाता है? तो ध्यान दीजिएगा, मूंगफली का जो फल होता है वो भूमि के नीचे पाया जाता है। चलिएगा इस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि नारियल का खाने वाला भाग कौन सा होता है? तो वो होता है भ्रूणपोषी। सो गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि सुगंधित पुष्पों में परागण किसके द्वारा होता है? तो सुगंधित पुष्पों में जो परागण होता है वो होता है कीट के द्वारा, आई मीन्स इंसेक्ट के द्वारा होता है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है, जिसमें आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि अनिषेचक जनन प्रायः किस में दिखाई देता है? तो वो दिखाई देता है अंगूर में। सो गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में पूछा जाता है कि चावल का दाना क्या है? तो चावल का जो दाना है वो एक बीजीय फल होता है। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि नाशपाती का कौन सा भाग खाया जाता है? तो नाशपाती का जो भाग खाया जाता है वो होता है गुद्देदार पुष्पासन। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि बीज किससे विकसित होता है? तो बीज जो विकसित होता है वो बीजांडों से विकसित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि चाय के पौधे जो होते हैं का वानस्पतिक नाम क्या होता है? तो चाय के जो पौधे का वानस्पतिक नाम होता है वो होता है थिया साइनेंसिस।
सो गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि मटर का पौधा क्या है? तो मटर का जो पौधा है वो एक प्रकार का शाक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि लौंग होता है एक, तो लौंग जो होता है वो पुष्प, शुष्क पुष्प कलिका होती है। क्या होती है? शुष्क पुष्प कलिका होती है। सो गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पौधे के किस भाग से, पौधे के किस भाग से काफ़ी प्राप्त होती है? तो पौधे के जड़ों से क्या होती प्राप्त होती है? कॉफ़ी। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि तंबाकू की पत्तियों में होता है, तो तंबाकू की पत्तियों में जो होता है वो क्या होता है? निकोटीन होता है। सो गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि वह यंत्र जिसके द्वारा तने की वृद्धि दर सही रूप में नापी जाती है, तो वह यंत्र है ऑक्सीनोमीटर। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि पेड़ों की पत्तियों में पाया जाने वाला हरा पदार्थ क्या कहलाता है? तो पेड़ों और पत्तियों में पाया जाने वाला जो हरा पदार्थ होता है वो होता है क्लोरोफिल होती है। सो गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि छुई मुई की पत्ती में गति होती है, तो गति होती है कंपानुकुंचन गति होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं जिसमें आपसे पूछा जाता है कि चाय में लाल रस्ट रोग किसके द्वारा होता है या कारण होता है? तो हरे शैवाल के कारण। सो गाइस ये जो भी क्वेश्चन है ये आपके लिए यूपी कैडेट, ICAR, BHU और जेट एग्रीकल्चर एंट्रेंस एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और साथ में अगर सुपर एग्रीकल्चर सुपरवाइज़र का पेपर देने वाले हैं तो उसके लिए भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं तो ये आपका नुकसान होगा, हमारा नहीं। और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। सो गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि नींबू का कैंकर रोग किसके कारण होता है? तो नींबू का जो कैंकर रोग होता है वो जीवाणु के कारण होता है। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो कोशिका में जो प्रोटीन संश्लेषण होता है वो राइबोसोम में होता है। वही नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? तो वो होता है कोशिका भित्ति की उपस्थिति के कारण। चलेगा इस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि जीव द्रव्य शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? तो पुरकिंजे जो थे, जिन्होंने सबसे पहले इसका उपयोग किया था या प्रयोग किया था। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि जीव द्रव्य जीवन का भौतिक आधार है, यह किसका कथन है? तो यह कथन जो था वो हक्सले का था। किसका था? हक्सले का था। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि फूलों और फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षण रंग प्रदान करता है। तो फूलों और बीजों को विभिन्न रंग जो प्रदान होता है वो होता है क्रोमोप्लास्ट की वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है। तो लाइसोसोम्स जो होता है वो कोशिका की आत्महत्या की थैली कहला जाता है। और ध्यान दीजिएगा ये क्वेश्चन सबसे हर बार पूछा जाता है, हर पेपर में पूछा जाता है, इसलिए इसे जरूर नोट कर लीजिएगा। चलिएगा इस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि न्यूक्लियस की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो न्यूक्लियस की खोज जो सर्वप्रथम की थी वो ब्राउन थे, जिन्होंने सबसे पहले खोज की थी। सो गाइज नेक्स्ट पे चलते हैं। जो कैप्सूल खाते हैं आप, उसका आवरण जो होता है वो किससे बना होता है? तो वो बना होता है स्टार्च से बना होता है। चलिए गाइज नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? तो वो होती है ग्लूकोज, जो कि तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि शरीर में ऊतक, जिसे कहते हैं टिश्यूज, का निर्माण किससे होता है? तो शरीर में जो टिश्यूज का निर्माण होता है वो प्रोटीन से निर्माण होता है उसका। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि एंजाइम मूल रूप से क्या होता है? तो एंजाइम जो मूल रूप से होता है क्या होता है? प्रोटीन्स होती है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि विटामिन शब्द किसने प्रतिपादित किया है? तो विटामिन शब्द जो सबसे पहले प्रतिपादित किए थे वो थे फंक, उन्होंने ही प्रतिपादित किया है। चलिए गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि गाजर किस विटामिन का समृद्ध स्रोत है, मतलब सबसे ज़्यादा क्या पाया जाता है गाजर में? तो विटामिन ए सबसे ज़्यादा पाया जाता है गाजर में। सो गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि मानव शरीर विटामिन ए, मानव शरीर विटामिन ए संचित रहता है। तो मानव के शरीर में जो विटामिन ए सबसे ज़्यादा संचित होता है वो उसके यकृत में संचित रहता है। कहाँ पे? यकृत में संचित रहता है। नेक्स्ट आपसे पूछा जाता है कि थायमिन क्या है? तो थायमिन जो है वो विटामिन बी वन ही है, उसे थायमिन भी कहते हैं। सो गाइज नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन सी का रासायनिक नाम एस्कॉर्बिक अम्ल या एस्कॉर्बिक एसिड होता है।
चलेगा इस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि किसी सब्जी से प्राप्त न होने वाला विटामिन कौन सा है? तो विटामिन डी जो कि सब्जी से प्राप्त नहीं होता, यह सूर्य की रोशनी से प्राप्त होता है। अब ये नहीं कि दोपहर के बारह बजे जाके बैठ जाइए सूर्य की रोशनी लेने। चलेगा इस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि मछलियों के यकृत के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? तो मछलियों के यकृत के तेल में विटामिन डी की प्रचुरता होती है, मतलब अधिकता होती है। चलेगा इस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि विटामिन का रासायनिक नाम क्या होता है। ये पेपर में हर बार पूछा जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो विटामिन का जो रासायनिक नाम होता है वो टोकोफेरॉल होता है। ये क्वेश्चन जरूर नोट कर लीजिएगा, आप सभी से यही निवेदन है। चलेगा इस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? तो विटामिन के के वजह से शरीर में रक्त का थक्का बनता है। सो गाइस, आप लोगों को अगर आप वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक काम करिए कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक्स ज़रूर कर लीजिएगा। चलेगा इस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए कौन सा खनिज आवश्यक है? तो हृदय का जो धड़कन को नियंत्रित करने के लिए एक खनिज का उपयोग किया जाता है, उसका नाम होता है पोटेशियम। सो गाइस नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि सागरी जो खरपतवार होते हैं, सागर में आप देखेंगे कि खरपतवार पाए जाते हैं और उसमें वो उसमें क्या पाया जाता है? तो उसका महत्वपूर्ण जो पाया जाता है उसमें उसमें पाया जाता है आयोडीन। जो सागर में खरपतवार होते हैं उसमें आयोडीन सबसे ज़्यादा पाया जाता है। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करता है। तो मानव शरीर में जो संक्रमण को रोकने में मदद करता है वो विटामिन ए ही होता है, जो कि संक्रमण को रोकने में मदद करता है। सो गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं, कौन सा रोग प्रायः वायु के माध्यम से फैलता है? तो प्लेग ऐसा रोग जो होता है जो कि प्रायः वायु के माध्यम से फैलता है। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती हैं? तो मनुष्य की खोपड़ी में जो अस्थियां होती हैं वो आठ होती हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा जाता है कि मानव की पाचन नली लगभग कितने फीट की होती हैं? तो मानव की पाचन नली जो फीट होती है वो बत्तीस फीट की होती है। सो गाइस है ना अमेजिंग, तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए। चलिए गाइस नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि दुग्ध प्रोटीन को पहुंचाने वाला एंजाइम है। तो दुग्ध प्रोटीन को जो पहुंचाने वाला एंजाइम होता है वो होता है रेनिन एंजाइम।
चलिए गाइस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि बताइए कि अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो छोटी आंत से क्या होता है, सबसे ज़्यादा अवशोषित किए जाते हैं। चलिए गाइस नेक्स्ट में चलते हैं। नेक्स्ट में आपसे पूछा जाता है कि मुख से निकली लार किसका पाचन करती है? तो मुख से निकली लार जो होती है वो स्टार्च का पाचन करती है। सो गाइस हमने आपको बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट बायोलॉजी के क्वेश्चन करा दिए हैं। अब आपसे यही कहूँगा और आशा करूँगा कि आप लाइक्स और सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करेंगे। और आपसे यही कहूँगा कि मैं क्वेश्चन जो होता है मैं आपको बहुत ही जल्दी प्रोवाइड करा रहा हूँ, इसलिए आपसे कहूँगा कि डेली बेसिस पे हमारे पेपर्स क्वेश्चन आते रहते हैं। जितने भी मैं क्वेश्चन कराता हूँ उसमें पिछले साल के यूपी कैडेट के भी क्वेश्चन इन्वॉल्व रहते हैं। इसलिए आपसे यही कहूँगा कि आप ये मत सोचा करिए कि नए क्वेश्चन है। साथ में ये भी बता दे रहा हूँ कि इसमें B H U, U P cadet, JET और आई सी आर के ओल्ड क्वेश्चन भी इन्वॉल्व रहते हैं। तो आप सोच रहे होंगे कि अरे ये नया क्वेश्चन है, ऐसा बात नहीं, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन इन्वॉल्व हैं। तो चलिए गाइस फिर मिलेंगे एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और लाइक्स और सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा।